हेलो एवरीवन तो आज हम देखेंगे कि यहाँ पे अपलोड प्रोफ़ाइल पिक्चर है, वो आप कैसे अपलोड कर सकते हो। अगर आपको सिंगल अपलोड करना है तो तो आप डायरेक्टली यहाँ पे स्टूडेंट सर्च करके उसके एडिट प्रोफ़ाइल में जाके अपलोड कर सकते हो। अगर आपको बल्क में अपलोड करना है तो आप कैसे अपलोड करोगे? तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपलोड प्रोफ़ाइल पिक्चर का टैब मिल जाएगा, वो आपको ओपन कर लेना है। और जितने भी आपके, मान लो कि एक क्लास में तीस स्टूडेंट है तो वो थर्टी स्टूडेंट का आपको इमेज फ़ाइल डायरेक्टली यहाँ पे बल्क में अपलोड कर देना है। जो भी आप अपलोड करोगे तो यहाँ पे आपको उसके फ़ाइल नेम यहाँ पे मिल जाएगी। तो आप स्टूडेंट की नाम के हिसाब से भी फ़ाइल नेम बना सकते हो, unique number, GR number wise भी फ़ाइल नेम बना सकते हो। तो वो डायरेक्टली आपको यहाँ पे सबसे पहले अपलोड कर देनी है। उसके बाद यहाँ पे जस्ट उसका जो फ़ाइल नेम आता है उसको आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको कहाँ पे जाना है, अपडेट बल्क स्टूडेंट, ठीक है। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको वो क्लासरूम की सीट डाउनलोड करनी है और डाउनलोड करने के बाद यहाँ से नाम और यहाँ पे आपको मिल जाएगा प्रोफाइल इमेज। इसको क्लिक करके एक सीट डाउनलोड कर लेनी है। जो आप यहाँ पे सीट डाउनलोड करोगे तो डायरेक्टली आपको इस तरह से एक आपको सीट मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको स्टूडेंट नेम मिल जाएगा और बाजू में प्रोफाइल इमेज मिल जाएगा। तो यहाँ पे जस्ट आपको वो नाम पेस्ट कर देना है, जो भी आपको वहां से मिला है वो स्टूडेंट के सामने उसका नाम पेस्ट कर देना है। और यहाँ पे सारे जो भी इमेज है वो यहाँ पे आप नाम पेस्ट कर दोगे, उसके बाद आपको यहाँ पे कंट्रोल एस करके यहाँ से वो फाइल अपलोड कर देनी है। तो जो भी नाम जिसके भी स्टूडेंट के सामने होगा वो इमेज यहाँ से ऑटोमेटिकली निकाल के उसके प्रोफाइल के अंदर वो अपलोड कर देगा। तो इस तरह से हम बल्क में भी स्टूडेंट प्रोफाइल पिक्चर को अपडेट कर सकते हैं। Thanks for the watching video.